ये गोडसे के देश को बनाने वाले लोगों को मैं धार्मिक उन्मादी मानता हूं। लालू प्रसाद जी भी आडवाणी को गिरफ्तार किया था, RSS ने ही मोदी को कुर्सी पर बैठाया है। यदि यही काम अफगानिस्तान में तालिबान कर रहा है तो भारत में RSS और भाजपा के लोग, इसीलिए लालू जी कहते थे भाजपा के लोग भारत जलाओ पार्टी है, भारत जल रहा है।
राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने कल आपदा प्रकोष्ठ की बैठक थी, उसमें RSS के बारे में अपने कार्यकर्ताओं को समझाया। जगदानंद सिंह हमारे साथ हैं। जगदानंद जी, कल बैठक हुई थी, उसमें RSS के बारे में आपने अपने कार्यकर्ताओं को समझाया, क्या क्या आपने समझाया था कल?
देखिए, हमारे यहाँ हमारे दल के आपदा से जुड़े हुए जो हमारी यूनिट है, इकाई है, उसकी वो बैठक, और लोगों को मैं ये समझा रहा था, आपदा केवल आसमानी ही नहीं होती, सुल्तानी भी होती है। एक वह जो प्रकृति के द्वारा बाढ़, बारिश, तूफान, ओला या इंसान के बस में रोकने का नहीं है। और सुल्तानी आपदा क्या है? जो सरकार के द्वारा आपदा, ये वायरस था कोविड-19, या आसमानी आपदा या प्राकृतिक आपदा की श्रेणी में आया, उसमें किसी सरकार पर दोष नहीं दिया जा सकता। असर हाँ, ये दूसरी लहर के लिए तैयारी नहीं, वहाँ तक हद तक दोष है। लेकिन जो सैकड़ों और हजारों किलोमीटर पैदल चलाया गया, बॉर्डर पर लाठियों को लेकर के खड़े थे पुलिस वाले कि किसी को अंदर नहीं आने देंगे, बच्चे की दूध के बिना छछनते रहे, गर्भवती महिलाएं सड़क पर बच्चा जन्म दे रही थी, घर आने में रुकावट डालने वाली सरकार का जो आदेश था, ये सुल्तानी आपदा था। इसलिए आपदा मैं अपने कार्यकर्ताओं को समझाया कि दोनों आपदाओं में तुम्हें खड़ा होना है। और यदि तुम ये समझोगे केवल बाढ़ और ओले में तो नहीं, जहां आम जन पीड़ित हो कोविड-19, हमारे सारे कार्यकर्ताओं की जो भी सामर्थ्य थी अपनी जगह जगह पर खड़े हुए, ये मैं समझा रहा था। अब आपका जो सवाल है RSS के प्रति, वो जगदानंद के विचार इस कुर्सी पर बैठने के बाद नहीं आया है। जहां हम बड़े विश्वविद्यालय जिसको कहते हैं हम काशी विश्वविद्यालय, और जिसको ये RSS और भाजपा वाले काशी हिंदू विश्वविद्यालय कहते हैं, अंग्रेजी में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, हिंदी में लिखा हुआ था काशी विश्वविद्यालय।
उस समय अब भाजपा RSS वालों ने लड़ाई लड़ी कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय लिखा जा। मैं विद्यार्थी था, हम उस लड़ाई को झेले हैं। विद्यार्थी जीवन में कहा कि आप एक विश्वविद्यालय का हिंदू और मुस्लिम शरीफ स्वरूप क्यों देना चाहते हो? मालवीय जी जो इसके जनक हैं, उन्होंने इस विश्वविद्यालय को बनाया अंग्रेजी में। भले अंग्रेजों ने उनसे बनारस हिंदू विश्वविद्यालय लिखवा दिया, लेकिन उन तो हिंदी के समर्थक थे, उन्होंने काशी विश्वविद्यालय लिखा। ये काशी हिंदू विश्वविद्यालय क्यों लिख रहे हो? ये भूलना मत, ये मस्जिद, राम मंदिर और मस्जिद की लड़ाई से पहले विश्वविद्यालयों में भी ये लड़ाई लोगों ने ले गया। तो वो बच्चों के भीतर उस समय से हाफ पैंट वालों से मेरी लड़ाई और संघर्ष चलती रही। मैं RSS के चरित्र को उस समय तक भी जाना। ये हम लोग तो भी चले आते थे समझाने के लिए, लेकिन समाजवादी दिमाग, पारिवारिक प्रवेश, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के सिद्धांत, हमारे समाजवादी पुरखों का सिद्धांत हम लोग को कभी उधर जाने नहीं दिया। अब आज का सवाल जो मैं समझाया, मैं तालिबान को नहीं जानता हूं, वो विदेशी लोग हैं, लेकिन जो उनकी चर्चाएं इस देश में होती है, मैं नहीं जानता हूं कि वो क्या हैं। उनको कहा जाता है कि धार्मिक उन्मादी हैं। हम लोग से भारत की सरकार बताती है, क्योंकि भारत के लोग नहीं जानते हैं अफगानिस्तान एक देश है, वहाँ सरकारें किसकी रही, युद्ध कैसे होता रहा, क्या चीज़ आया, मैं नहीं जानता हूँ। लेकिन यदि वो धार्मिक उन्मादी हैं जैसा कहा जाता है, तो RSS भी तो धार्मिक उन्मादी है। और धार्मिक उन्मादी धर्म आस्था का प्रतीक है। <clears throat> जिस दिन धर्म व्यवस्था को चलाने लगेगा, उसी दिन सारी व्यवस्थाएं भंग हो जाती हैं, क्योंकि व्यवस्था के भीतर अनेक मान्यताओं के साथ लोग रहते हैं। इसी भारत के भीतर हिंदू हैं, मुसलमान हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, जैनी हैं, यहूदी हैं, सब लोग हैं। और भूलिए मत, ये गांधी का देश है। ये गोडसे के देश को बनाने वाले लोगों को मैं धार्मिक उन्मादी मानता हूं। हमारा दल मानता है, राजद मानता है, और राजद के नेतृत्वकर्ता राष्ट्रीय अध्यक्ष आज के लालू प्रसाद जी भी आडवाणी को गिरफ्तार किया था। क्यों? वो तो RSS के एजेंडे पर, RSS ने ही मोदी को कुर्सी पर बैठाया है। इस देश के व्यापारियों का धन और RSS का गंदा दिमाग इस भारत को नष्ट कर रहा है। इसलिए मैं अपने कार्यकर्ताओं को समझा रहा था कि ये जो सुल्तानी आपदा जब लोग कहते हैं कि तालिबान इस किस्म के थे, अर्थात तो बुरी हरकत है। लोग कहते हैं, हमने उनसे कभी उनको
लोग कहते हैं कि तालिबान के जो है उनकी हरकतें ठीक नहीं।
जो तालिबान का नक्शा हमारे सामने रखा गया,
एक चीज़ सर, समानता देखिएगा RSS और तालिबानियों में।
फिर वही मैं कह रहा हूं, लोगों ने कहा कि ये तालिबानी चरित्र यही है कि वो किसी को बर्दाश्त नहीं करते। RSS वही काम कर रहा है। क्या कर रहा है? चूड़ी बेचने वाले को तुम क्यों रोकते हो? तुम क्यों कहते हो कि मस्जिद में जो बाहर के आए थे, तुम्हारे वीसा पर आए थे, छुपे थे, तुमने कहा कि इसे मत निकलना, लॉकडाउन है। तुमने क्यों कहा कि ये जो इस्लाम को मानने वाले हैं ये आए हैं इस देश में कोविड-19 फैलाने के लिए? क्यों कहा तुमने? क्यों दाढ़ी उसकी काटते हो? यदि कोई हमारी चोटी काटने लगे और हम किसी की दाढ़ी काटने लगे, ये क्या चीज़ है? ये अपने आप में गंदी हरकत है। हर व्यक्ति को अपने अपने जीवन को अपनी आस्था के मुताबिक जीने का अधिकार है। ये हमारे पुरखे समाजवादियों ने समझाया है, भूलिए मत। जयप्रकाश जी ने क्या कहा? जनेऊ तोड़ो। क्यों कहा जनेऊ तोड़ो? याद रख लेना। क्यों आप वो पहचान, मनुष्यता की पहचान को क्यों सीमित करते हो किसी जगह पर? तो क्या हम जयप्रकाश को भूल जाएं? और मैं इसलिए कह रहा हूं, अभी मैं आज अखबार में पढ़ा हूं कि शायद छप रहा मुजफ्फरपुर के विश्वविद्यालय से, वहां के पाठ्यक्रम से डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और हमारे लोकनायक जयप्रकाश जी के चरित्र का जो चित्रण है और उनके सिद्धांत है उसको हटाया जा रहा है। दीनदयाल के सिद्धांत को भूलिए मत। दीनदयाल के सिद्धांत रहे या न रहे ये हमारा ऐतराज नहीं है, लेकिन तुम डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और जयप्रकाश के सिद्धांतों को बिहार को नहीं जाने दोगे। अब दीनदयाल को भी जाने दो। ये जितनी तरह की विविध हमारे विचार हैं जाने दो, यही है लोकतंत्र। और इस विविध विचारों के भीतर जनता को चयन करने दो किस विचार के साथ अपने जीवन को जीना चाहता है। जब आप अपने विषय को किसी के माथे पर थोपोगे, यदि यही तालिबान कह रहा है वहां के अफगानिस्तान के लोगों से, और यहां जो भी कह रहे हैं तो उनको हम क्या कहेंगे? शायद अफगानिस्तान के वो RSS हैं और शायद RSS इस भारत का तालिबान है। मेरा ही कहने का मतलब, क्योंकि आप उन्माद क्यों? अपने धर्म की आस्था है, तुम्हारा पूजा है, पाठ है, मंदिर है, मस्जिद है। लालू जी ने जब कहा था जब इंसान ही नहीं रहेगा तो कौन मंदिर में घंटा बजाएगा और कौन मस्जिद में आजान देगा?
इन्होंने इंसान और इंसानियत को खतरे में डाल दिया। सारी मानव की संवेदना के खिलाफ ये काम कर रहे हैं। यदि यही काम अफगानिस्तान में तालिबान कर रहा है तो भारत में RSS और भाजपा के लोग, इसीलिए लालू जी कहते थे भाजपा के लोग भारत जलाओ पार्टी है, भारत जल रहा है। आज की पीढ़ी को, नौजवानों को बचाने का आह्वान हम अपने दल के साथियों के बीच में कर रहे थे।
तो साफ तौर पर जगदानंद सिंह ने कहा है कि कल बैठक थी और बैठक में उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं को ये समझाया कि अफगानिस्तान में जिस तरह से तालिबानी हैं तो वो जो है भारत के RSS की तरह हैं और जो भारत में RSS है वो अफगानिस्तान के तालिबानियों की तरह है। अब देखना यह है कि जगदानंद सिंह का ये तो बयान अब आ गया है, आगे इस पर राजनीति होना लाजमी है। कम सोच के साथ रूपेंद्र श्रीवास्तव, जी मीडिया, पटना।